आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
Hello everyone, आज हमें क्या क्वेश्चन दिया हुआ है? हमें क्वेश्चन दिया हुआ है select the wrongly spelled word. हमें रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड ढूंढना है, ठीक है। और क्या गिवन है? A B C D four options given है। तो चलो हम ऑप्शन ए से एक्सप्लोर करते हैं। हमारा ऑप्शन ए क्या है? इनग्रेटिट्यूड। इनग्रेटिट्यूड का मतलब क्या होता है? अनग्रेटफुल। और इसकी स्पेलिंग भी ठीक है, अन इनग्रेटिट्यूड की स्पेलिंग भी ठीक है और इसका मतलब होता है अनग्रेटफुल। तो ठीक है, ये तो हो नहीं सकता। अब सेकंड ऑप्शन पे जंप करते हैं, इंग्रेडिएंट्स। देखो ये इंग्रेडिएंट्स बन रहा है, पर यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स की स्पेलिंग हमें पता क्या होती है? I N G I N G R E D I E N T S, ये होती है इंग्रेडिएंट्स की स्पेलिंग, है ना। यहाँ पर क्या है? ई और आई, आई दिया हुआ, ई आई दिया हुआ है, बट आई ई होना चाहिए, है ना। तो इंग्रेडिएंट्स का मतलब क्या होता है वैसे? इंग्रेडिएंट्स का मतलब होता है किसी चीज के कंपोनेंट्स, ठीक है। वो चीज किससे मिलके बनी है उसको बोलते हैं इंग्रेडिएंट्स। तो ये स्पेलिंग मिस्टेक थी, ई आई होना, आई ई होना चाहिए, बट ई आई गिवन था। तो अब नेक्स्ट भी देख लेते हैं कि आगे तो कोई मिस्टेक नहीं है। चलो देखो सी ऑप्शन क्या है? इंडिजियस। इंडिजियस का मतलब क्या होता है? Originated from the specific, originated from specific place, from specific place, कि किसी स्पेसिफिक प्लेस से ओरिजिनेट करना, ठीक है। जैसे सपोज करो कोई चीज सिक्किम की है तो वो सिक्किम से ही अगर ओरिजिनेट है तो हम उसे बोलते हैं इंडिजियस। अब हम देखते हैं, क्या देखते हैं, हमारा डी ऑप्शन क्या है? एंग्रेविंग। इसकी स्पेलिंग बिल्कुल ठीक है और इसका मतलब क्या होता है? To print on something. Engrave करना मतलब क्या होता है? प्रिंट ऑन समथिंग, किसी चीज के ऊपर प्रिंट करना, ठीक है। तो अब देखो आ, किस में मिस्टेक थी स्पेलिंग? बस इंग्रेडिएंट में थी ना, आई ई होना चाहिए था, ई आई था। तुम्हारी रॉन्गली स्पेल्ड वर्ड क्या हुआ? इंग्रेडिएंट। और कौन सा ऑप्शन हुआ? Option B. So our answer would be, कौन सा आंसर हो गया हमारा? Answer would be option B. Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।